Hello everyone, good morning. तो कैसे हैं आप? आशा करता हूँ अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। मैं हूं आपका दोस्त तुलसीराम सिंह, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। तो कैसे हैं आप? आइए शुरू करते हैं। आज जो अपना आज का टॉपिक है वो है तलाक के नियम, जो 2023 में क्या होंगे तलाक के नियम, जो कुछ नियम बदलाव हो रहे हैं उसके बारे में हम बात करेंगे। तो शुरू करते हैं वीडियो, और वीडियो पे रिक्वेस्ट करूंगा कि पूरा बने रहिएगा, कहीं मत जाइएगा, क्योंकि वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है। तो शुरू करते हैं। जैसे क्या होता है, जब जो शादी जिन के जो जोड़े होते हैं, शादी होती है, तो अगर उनका आपस में नहीं बनता है तो क्या होता है, वो तलाक के लिए मतलब अर्जी लगाते हैं या तलाक का रास्ता जो अपनाते हैं वो होता है। तो चलिए शुरू करते हैं। जब शादी के शादी के दिनों में जोड़े के आपस में नहीं बनती है, वह तलाक लेना चाहते हैं, उन्हें तलाक के नए नियम क्या हैं उनके बारे में जानना जरूरी होगा, या 2023 में क्या होगा। कुछ शादीशुदा जोड़े आपसी सहमति से तलाक ले लेते हैं तो कुछ एक तरफा तलाक भी लेते हैं। इसके लिए क्या नियम है और तलाक के लिए आवेदन प्रक्रिया, तलाक के आवश्यक दस्तावेज क्या लगते हैं, हिंदू विवाह में पुरुष के लिए भारत में तलाक कानून क्या है, कोर्ट मैरिज के बाद तलाक तलाक की प्रक्रिया क्या है, आपको कोर्ट मैरिज के तलाक प्रक्रिया की नियम बना बताया जाएगा, उसके बारे में पूरी जानकारी दी जाएगी। तल, तलाक के नए नियम क्या हो गए 2023 में, शुरू करते हैं। अब नहीं करना पड़ेगा छः महीने तक इंतज़ार। आप लोग सबसे पहला जो पहला पॉइंट है वो ये है कि अब छः महीने तक नहीं करना होगा इंतज़ार। जैसे पहले क्या होता था, तलाक जब लोग देते थे तो उसमें छः महीने का पीरियड होता था, बस उसमें अब नहीं किया जाएगा इंतज़ार। सुप्रीम कोर्ट ने तलाक के कुछ नियमों में बदलाव किया और यह कहा है कि अगर दोनों पक्ष आपसी सहमति से एक दूसरे से अलग होना चाहते हैं तो उन्हें नहीं करना पड़ेगा छः महीने का इंतजार। पहले हिंदू मैरिज एक्ट के मुताबिक अगर पत्नी आपसी सहमति से पति पत्नी आपसी सहमति से एक दूसरे से तलाक लेकर अलग होना चाहते हैं तो छः महीने का इंतजार करना पड़ता था, क्योंकि कोर्ट द्वारा उन्हें छः महीने का समय दिया जाता था जिससे वह अपना फैसला दोबारा सोच समझकर बदल सके। छः महीने की अवधि को कूलिंग पीरियड कहा जाता था। हमारे हिंदू धर्म के अनुसार पति पत्नी का रिश्ता सात जन्मों का रिश्ता माना गया है, लेकिन कभी-कभी इस रिश्ते में कुछ दरारें भी आ जाती हैं। जीवन के कुछ ऐसे भी मोड़ पर कुछ परिस्थितियां उभरने लगती हैं जिनके कारण से पति पत्नी के रिश्ते में लड़ाई झगड़े शुरू हो जाते हैं और कभी-कभी तो इतने बढ़ जाते हैं कि किसी भी रूप में एक दूसरे के साथ रहना पसंद नहीं करते हैं। ऐसी परिस्थिति में पति पत्नी के बीच के संबंध खराब होने लगते हैं, जिनके कारण वह अलग-अलग होने का निर्णय ले लेते हैं। किसी भी शादीशुदा जोड़े को अलग होने के लिए कानून की सहायता लेनी पड़ती है और इस कानून कानूनी प्रक्रिया को तलाक कहा जाता है। तलाक कैसे होता है? जब कोई कभी कोई शादीशुदा जोड़े के बीच में किसी कारण से कोई ऐसी परिस्थिति उत्पन्न हो जाती है जिसमें दोनों कानून की सहायता से अलग होने का निर्णय लेते हैं, तब उन्हें भारतीय हिंदू लॉ अधिनियम 1955 की धारा 13 के अंतर्गत तलाक करवाया जाता है। धारा 13 के अंतर्गत पूरी तलाक की प्रक्रिया पूरी की जाती है, जिसके बाद पति पत्नी अपनी आपसी रिश्ते को सामाजिक और कानूनी तरह से समाप्त कर देते हैं। तलाक के प्रकार। देश में तलाक की दो प्रक्रियाएं हैं। पहला आपसी सहमति से और दूसरा एक तरफा तलाक, यानी किसी भी एक पक्ष के द्वारा तलाक न्यायालय में अर्जी लगाना। पहला आपसी सहमति, दूसरा एक तरफा तलाक। आपसी सहमति द्वारा तलाक क्या होता है? आपसी सहमति द्वारा तलाक लेने की प्रक्रिया सरल होती है, क्योंकि इसके अंतर्गत दोनों पक्ष आपस में सहमति के बाद ही तलाक लेने का निर्णय करते हैं। साथ ही इस प्रक्रिया में किसी भी तरह का कोई आरोप या किसी भी प्रकार का कोई वाद विवाद नहीं होता। एक तरफा तलाक कैसे होता है? इस प्रकार के तलाक की प्रक्रिया बहुत कठिन होती है, क्योंकि इसमें सिर्फ एक पक्ष द्वारा तलाक की मांग की अर्जी लगाई जाती है और दूसरा पक्ष तलाक नहीं लेना चाहता। ऐसी परिस्थिति में तलाक की मांग करने वाले पक्ष को कुछ ऐसे सबूत तथ्य सामने रखने पड़ते हैं जो कि यह प्रमाणित कर सके कि इन परिस्थितियों में तलाक लेना बेहतर होगा। अगर ऐसी परिस्थितियों में तलाक हो भी जाता है तो गुजारा भत्ता और बच्चे की देखभाल की जिम्मेदारी माता पिता में से किसी एक को दी जाती है, जिनका निर्णय कोर्ट द्वारा लिया जाता है। गुजारा भत्ता क्या होता है? भारत देश में गुजारा भत्ता के लिए किसी भी प्रकार की कोई सीमा निर्धारित नहीं की गई है। इसका निर्णय दोनों पक्ष द्वारा आपसी सहमति से लिया जा सकता है। लेकिन ऐसी परिस्थितियों में सबसे पहले कोर्ट की आर्थिक स्थिति को ध्यान में रखते हुए भत्ते का निर्णय ले, लेता है। पति की आर्थिक स्थिति जितनी अच्छी या बुरी होगी उस हिसाब से ही अपनी पत्नी को गुजारा भत्ता देना होगा। बच्चों का देखभाल। तलाक की प्रक्रिया में सबसे महत्वपूर्ण मुद्दा बच्चों की जिम्मेदारी आता है। इसमें यह निर्णय कर पाना बहुत मुश्किल होता है कि आखिर बच्चे देख देख रेख की जिम्मेदारी कैस किसे सौंपी जाए। अगर माता और पिता दोनों के बच्चे ही कस्टडी पाना चाहते हैं तो कोर्ट जॉइंट कस्टडी का भी शेयर चाइल्ड कस्टडी सुनिश्चित करती है। यदि बच्चे की उम्र सात वर्ष से कम होती है तो दोनों में से कोई एक बच्चे की जिम्मेदारी लेना चाहता है तो ऐसी परिस्थिति में बच्चे की कस्टडी माँ को सौंपी जाती है। यदि बच्चे सात साल से अधिक का होता है तो उसकी कस्टडी पिता को सौंपी दी जाती है। लेकिन अधिकांश मामलों में इस फैसले पर दोनों पक्ष सहमत नहीं होते हैं। अगर बच्चे की जिम्मेदारी माँ को सौंप दी जाए तो ऐसी परिस्थिति में यदि पिता यह साबित कर दे कि माँ बच्चे का पूर्ण रूप से अच्छी तरह से देखभाल करने में असमर्थ है तो ऐसी परिस्थिति में बच्चे की सात साल से कम उम्र में भी उसकी कस्टडी कोर्ट द्वारा पिता को सौंप दी जाती है। तलाक के लिए आवश्यक दस्तावेज, मैरिज सर्टिफिकेट, शादी का कोई प्रमाण या फिर शादी की फोटो, आईडी प्रूफ, अन्य दस्तावेज। आपसी सहमति से तलाक के लिए आवेदन प्रक्रिया।
पति पत्नी के लिए आपसी सहमति से तलाक लेने की प्रक्रिया सरल होती है। आपसी सहमति से तलाक लेने के दौरान नियम के अनुसार एक साल तक अलग-अलग रहना पड़ता है। एक साल के बाद ही केस दर्ज किया जाता है। साथ ही कई अन्य प्रक्रियाओं का पालन करना होता है। न्यायालय दोनों पक्षों का बयान दर्ज करता है, साथ ही कुछ दस्तावेज पर दोनों पक्षों के हस्ताक्षर भी लिए जाते हैं। न्यायालय में तलाक के लिए याचिका दायर करने के बाद न्यायालय दोनों को लगभग छः महीने का समय देती है, जिसके दौरान दोनों दोबारा साथ में रहने का निर्णय ले सकते हैं। छः महीने का समय समाप्त होने पर अंतिम सुनवाई होती है, जिनमें अगर दोनों पक्ष तलाक चाहते हैं तो कोर्ट द्वारा अंतिम निर्णय के दौरान दोनों का तलाक सुनिश्चित करता है, जिसके बाद आपसी सहमति से तलाक लेने की प्रक्रिया छः महीने बाद समाप्त हो जाती है। एक तरफा तलाक, एक तरफा तलाक के दौरान छः महीने की अवधि नहीं दी जाती है। इस तलाक प्रक्रिया में कितना समय लगेगा इसका कोई सीमा नहीं होता। एक तरफा तलाक की प्रक्रिया में कई महत्वपूर्ण बातों पर बातों का होना आवश्यक होता है, जैसे मानसिक रोगी, धर्म परिवर्तन, गंभीर यौन योग, मानसिक क्रूरता, शारीरिक क्रूरता, किसी बाहरी व्यक्ति से यौन संबंध बनाना या दो या दो से अधिक साल से अधिक रहने अलग रहने की परिस्थिति में, धर्म संस्कार को लेकर दोनों में मतभेद इत्यादि की परिस्थिति में भी दोनों के बीच तलाक हो सकता है। तो ये चीज़ आप लोग काफ़ी अच्छे से जान गए होंगे, तलाक के आधार, तलाक के प्रकार और तलाक कैसे लिया जा सकता है। तो काफ़ी ज़्यादा बदलाव हो रहा है, जो तलाक की जो प्रक्रिया है आने वाले समय में भी और ज़्यादा बदलाव होगा। तो आशा करता हूँ ये चीज़ आप लोग समझ गए होंगे अच्छी तरह से। बट इसके बावजूद भी अगर आप लोगों का कोई सवाल है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। मैं फिर मिलूंगा एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।